Good morning students. Student, today is I am going to tell you the solution of the uh, yesterday question paper. So the first question is what is the formula of mean? So student, mean का formula मैंने आपको पहले भी बताया था that uh, mean is equals to sum of all observation upon total number of observation. जितने भी observation होंगे उनका sum आप न्यूमरेटर में करोगे और डिनोमिनेटर में आप उसको उसका काउंट लिखोगे, ठीक है। उसके बाद डेटा क्या होता है स्टूडेंट? तो डेटा एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, एक इंफॉर्मेशन का सेट होता है, ठीक है ना, वैल्यूज, फिगर एज वेल, ठीक है। अब इसको कैसे हैंडल करते हैं, how can we handle it? We can handle data by data handling means gathering and recording data and presenting it such that it is helpful and meaningful for others. ठीक है, आप ऐसे इसको रिकॉर्ड करो, ऐसे आप उसको गैदर करो, ऐसे उसको प्रेजेंट करो ताकि वो किसी दूसरे के लिए मीनिंगफुल बन पाए, मीन्स उसको समझ में आए, ठीक है, बहुत अच्छा है। उसके बाद मोड क्या होता है स्टूडेंट? तो मैं मोड मैंने आपको बताया था स्टूडेंट कि मोड किसी भी डेटा का ऐसा नंबर होता है जो उस डेटा में सबसे ज़्यादा टाइम आया होता है, सबसे ज़्यादा टाइम उसकी सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, ठीक है। तो mode is set of observation that occurs much more often than other, ठीक है ना, वो सबसे ज़्यादा टाइम आया होता है उसे हम मोड कहते हैं उस डेटा का। रेंज स्टूडेंट, रेंज मैंने आपको बताया था किसी भी डेटा की रेंज हम असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में उस डेटा को अरेंज करके निकालते हैं और फिर उसके बाद highest observation minus lowest observation कर देते हैं तो वहाँ से रेंज आ जाती है। तो स्टूडेंट डेटा जो आपको मैंने दिया था वो 23, 26, 19, 40, 15 और नाइन ट्वेंटी नाइन दिया था, सामने ही आपको दिख रहा था, इस वजह से असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में आप अरेंज करो या फिर ना करो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर 40 माइनस लोएस्ट ऑब्जर्वेशन है 15, तो 40 माइनस 15 is equal twenty five इसका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन में फिफ्थ क्वेश्चन मोड आपको निकालना था। तो स्टूडेंट जो डेटा दिया हुआ था one comma seven comma three comma five comma seven comma two comma one comma four comma one comma six comma one, इसमें सबसे ज़्यादा टाइम जो आएगा, तो ये बड़ा डेटा है थोड़ा सा, इस वजह से आपको इसमें फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनानी पड़ेगी। टेबल बनाने के बाद आप नंबर और फिर दूसरी तरफ फ्रीक्वेंसी, तो नंबर हो गए one two three four five six seven, और जो फ्रीक्वेंसी होगी कित आप काउंट करोगे कितने टाइम वन आया, तो फोर टाइम्स आया, टू कितना टाइम आया, टू टाइम्स आया, three one time, four one time, six five one time, six two time, seven one time. That means one सबसे ज़्यादा बार आया है तो one is the mode of the data, ठीक है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा बार आया है, सबसे ज़्यादा टाइम्स आया है, तो इस वजह से वन जो है वो इसका मोड हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट्स मीडियन निकालना था तो मीडियन मैंने आपको बताया था स्टूडेंट्स कि आपके सिलेबस में मीडियन सिर्फ और सिर्फ ऑड काउंट ऑफ डेटा का ही है, ठीक है। तो odd count of data that means उस डेटा का काउंट जो होना चाहिए वो होना चाहिए ऑड नंबर का, ठीक है। तो यहाँ पर देखो one two twenty three forty eight twenty six thirty three forty five, that means इनका काउंट हमें मिल गया ऑड, that means seven. तो सबसे पहले इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे, तो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं one two twenty three twenty six thirty three forty five forty eight. तो स्टूडेंट सेवन का मिड पॉइंट क्या होता है, फोर, फोर के लेफ्ट साइड में भी राइट साइड में भी थ्री थ्री नंबर होते हैं, that means fourth number ही इसका मीडियन होगा। तो फोर्थ नंबर कौन सा है, one two twenty three twenty six is the median of the data. Students question number seven में ये क्वेश्चन टोटल स्टडी आवर पूछ रहा था, तो टोटल स्टडी आवर का मतलब है average study hour. Student average study hour पूछने का मतलब एवरेज का फॉर्मूला लगा करके वहाँ पर आपको निकाल देना था, सारे आवर्स को ऐड करना था, sum of all observation upon total number of hours. तो six, eight plus six plus two upon में थ्री, तो सिक्सटीन अपॉन थ्री, तो five point three three hours average hour इसके हो जाएँगे, ठीक है, समझ में आ गया होगा। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर एट में जो डेटा दिया हुआ था उसका मीन और रेंज निकालना था, तो मीन का फॉर्मूला वही है, sum of all observation upon total number of observation. उसके बाद sum of all observation that means सबसे पहले आपको उस डेटा को सम कर लेना था, अपॉन में डेटा को काउंट करके टेन आएगा डेटा काउंट, तो अपॉन में आप लिख दोगे इसमें बहुत सारे लोगों का सम गलत हुआ है जिसकी वजह से उनका आंसर ठीक नहीं आया है। तो three thousand three hundred thirty five, three hundred thirty five उसका सम आएगा और अपॉन में टोटल काउंट टेन, तो three, thirty three point five इसका मीन आ जाएगा। और स्टूडेंट रेंज निकालने के लिए मैंने आपको अभी बताया highest observation minus lowest observation करेंगे तो हाईएस्ट इसमें है फोर्टी नाइन और लोवेस्ट है नाइनटीन, तो forty nine minus nineteen thirty इसकी रेंज हो जाएगी। स्टूडेंट एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं हुआ है, वेरी गुड, सबका सही हुआ है। बार ग्राफ और डबल बार ग्राफ बनाना था, बट इसमें मैंने आपको बोला नहीं था कि आपको bar graph double bar graph बनाना है। मैंने आपको बोला था कि draw an appropriate graph to represent the given instructions. आपको मैंने इंस्ट्रक्शंस दिए थे, एक टेबल दी थी जिसके थ्रू आपको बा, बार ग्राफ और double bar bar double bar graph बताना था, बनाना था। तो यहाँ पर बार ग्राफ और डबल बार ग्राफ आप कब बनाते हो ये आपको मालूम होना चाहिए, और वो आपको मालूम था जिसकी वजह से आपने दोनों अलग-अलग बनाए। तो स्टूडेंट बार ग्राफ पहले वाले में बनेगा क्योंकि उसमें जो, अ, मंथ्स दिए हुए हैं और उन मंथ्स में कितनी वॉचेस सोल्ड हुई हैं। That means आपको उन मंथ्स की नंबर ऑफ वॉचेस सोल्डिंग को कंपेयर करना है। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन बना करके मंथ्स को आप हॉरिजॉन्टल लाइन में और नंबर ऑफ वॉचेस सोल्ड को वर्टिकल लाइन में आप रिप्रेजेंट कर दोगे। और जो आ, इसमें स्केल लोगे वो लोगे आप one unit is equals to five hundred watch, ठीक है। तो 500 वॉच उसके अकॉर्डिंग आप जुलाई मंथ से स्टार्ट है तो जुलाई में थाउजेंड वॉच का बार ग्राफ बना दोगे, बार की हाइट बना दोगे। अगस्त में फिफ्टीन हंड्रेड की हाइट और सितंबर में फिफ्टीन हंड्रेड की दोबारा से हाइट और अक्टूबर में टू थाउजेंड की हाइट और नवंबर में टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की हाइट और दिसंबर में फिफ्टीन हंड्रेड की हाइट करके ऐसे आप पूरा बार ग्राफ क्रिएट कर दोगे। और बार्स के बीच में गैप होगा, मैंने आपको बताया भी था। उसके बाद स्टूडेंट डबल बार ग्राफ यहाँ पर क्यों बनाओगे, क्योंकि यहाँ पर जो चिल्ड्रन हैं school A, school B, school C की, इनकी अलग अलग दो कैटेगरीज को कंपेयर किया जा रहा है, वाइक वॉकिंग और साइकिलिंग की। तो यहाँ पर दो कैटेगरी हैं, school A, school B, school C की, इस वजह से यहाँ पर डबल बार ग्राफ बनेगा। और उस स्कूल ए, स्कूल बी और स्कूल सी की वॉकिंग और साइकिलिंग की कैटेगरी के बीच में कोई भी गैप नहीं रहेगा, but school A, school B, school C में गैप रहेगा स्टूडेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन खींच दोगे, हॉरिजॉन्टल में रिप्रेजेंट करोगे स्कूल और वर्टिकल में number of student who preferred walking और साइकिल। तो यहाँ स्टूडेंट जो स्केल लेंगे वो आप फाइव का ले लो, one unit is equals five student. तो उसके बाद आप स्टार्ट करोगे तो वॉकिंग स्कूल ए के लिए फोर्टी स्टूडेंट प्रेफर कर रहे हैं तो फोर्टी तक हाइट को ले जाओगे, और साइकिलिंग प्रेफर कर रहे हैं forty five, that means forty five तक हाइट ले जाओगे। उसके बाद स्कूल बी में वॉकिंग प्रेफर कर रहे हैं सिक्स फिफ्टी फाइव स्टूडेंट और twenty five student cycling prefer कर रहे हैं तो वहाँ तक आप हाइट ले जाओगे। और फिफ्टीन स्टूडेंट और थर्टी फाइव स्टूडेंट वॉकिंग और साइकिलिंग प्रेफर कर रहे हैं किसके लिए, स्कूल सी के लिए, तो वहाँ तक हाइट ले जा करके आप सैडेड और जो डार्क इसमें क्या है तो सैडेड आप कर सकते हो किसी के लिए भी और डार्क किसी के लिए कर सकते हो। अगर आपके पास कलर है, बहुत सारे स्टूडेंट कलर से भी किया है तो कलर आप अलग अलग ले सकते हो और उसको आप रिप्रेजेंट करोगे जैसे यहाँ पर रिप्रेजेंट है। ओके, तो स्टूडेंट यही आपका आज होमवर्क है, आपको अपना पूरा टेस्ट पेपर सॉल्व करना है रफ नोटबुक में, नीट एंड क्लीन राइटिंग में, ताकि आपके हंड्रेड परसेंट पूरे में पूरे नंबर आए। ठीक है, so thank you so much.